नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। 15 फरवरी से शुक्र जो है मीन राशि में जा रहे हैं और ये शुक्र मीन राशि में जा रहे हैं और वहां पे पहले से ही देवगुरु बृहस्पति बैठे हुए हैं। तो देवगुरु बृहस्पति के साथ शुक्र का आना क्या फल देगा? क्योंकि धीरे धीरे शुक्र मजबूत होगा। अब जब धीरे धीरे शुक्र मजबूत होगा तो कुछ राशियों को फायदा जरूर देगा। कुछ ऐसी राशियां होंगी कि शुक्र के मजबूती के कारण से उनको फल मिलेगा ही मिलेगा। तो हम बात करेंगे वो कौन सी ऐसी राशियां जिनको फल मिलने वाला है, पैसा मिलने वाला है या उनके लिए काफी खास रहने वाला है। देखिए, अचानक से फल नहीं मिलेगा क्योंकि शुक्र अभी आएंगे तो धीरे धीरे डिग्री बढ़ेगा, लेकिन एक समय ऐसा आएगा जब भी मौजूद स्थिति में होंगे शुक्र को दबा के आपको पैसा से नहलवा देंगे, पैसा बरसा देंगे। अट्ठाईस दिन के लिए ही है तो अट्ठाईस दिन में ही आपके साथ जो होने वाला बहुत बड़ा खेला होने वाला है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से रास्ते जिन पे पैसा बरसने वाला है। देखिए, पहला कर्क राशि। कर्क राशि आप देख रहे होंगे, कर्क राशि में क्या हो रहा है, जो आपके इनकम के स्वामी बन रहे हैं, आय के स्वामी बन रहे हैं, वही शुक्र बन रहे हैं। मतलब कि जहां से पैसा आ रहा है उसका जो स्रोत है, जरिया जो है, उसके स्वामी ही शुक्र बन रहे हैं। तो 15 फरवरी के बाद से धीरे धीरे क्या होगा कि आपका रास्ता खुलेगा और 28 दिन के अंदर अंदर आपको पैसा आने लगेगा, पैसा का रास्ता खुल जाएगा। तो जो लोग नौकरी खोज रहे हैं उनको नौकरी मिलेगा, जो लोग कुछ भी चलाने का सोच रहे हैं उनका काम चल बैठ या अभी तक फ़ायदा नहीं हुआ उनको फ़ायदा पहुंचेगा। तो कर्क राशि वालों के लिए एक महीना बड़ा शानदार रहने वाला है। ठीक है, अब आते हैं अब धनु राशि। धनु राशि में क्या होगा? धनु राशि का देखा जाए तो आय के मालिक बने हैं तुला तुला शुक्र बने हैं, आय के मालिक, आय के राशि के स्वामी, आय के स्वामी तुला बन रहे हैं। ठीक है, तो तुला के स्वामी आपके शुक्र हो गए। तो जब तुला राशि मजबूत हो गया तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपका जो भी अर्निंग है वो मजबूत हुआ। तो धनु राशि वालों के लिए जबरदस्त फायदा होगा क्योंकि अर्निंग के स्वामी ही शुक्र बन रहे हैं तुला राशि के स्वामी होकर। तो मतलब यह है कि कर्क राशि और धनु राशि वालों को जबरदस्त फायदा मिलने वाला है, नौकरी जरूर इनको मिलेगा, ये कंफर्मेशन है। अगर सर्च कर रहे हैं तो नौकरी आपको मिलना ही मिलना है। अब देखिए, अब सिंह राशि। सिंह राशि को क्या होगा? सिंह राशि को देखा जाए तो यहाँ पे दसवें घर के स्वामी शुक्र बन रहे हैं और दसवें घर आपका काम धंधा क्षेत्र पैसा और सब चीज़ का होता है, मजबूती का भी होता है। तो मजबूत हो रहा है तो ज़रूर से ज़रूर आपको ये सिंह राशि वालों भी, अगर आपका अभी तक स्थिति सही नहीं चल रहा है, कुछ पैसा फंस गया है, अभी तक अच्छे से अर्निंग नहीं कर पा रहे, तो भी आपको फायदा मिलने ही वाला है।
मकर राशि मकर राशि में देखा जाए तो भी दसवें घर के स्वामी ही शुक्र बन रहे हैं। तो मकर राशि वालों को भी यही सेम फ़ायदा मिलने वाला है जो कि आपको सिंह राशि को मिल रहा था। अब कन्या राशि कन्या राशि क्या होगा? इनके अगर अर्निंग के स्वामी देखा जाए तो भाग्य ही बन रहा है। तो अभी तक अगर आपको भाग्य का साथ नहीं मिल रहा था, अभी तक आप भाग्य आपका मज़बूत नहीं हो रहा था तो अब आपका भाग्य मज़बूत होने वाला, अब आपको भाग्य में मजबूती देखने को मिलेगा। तो अभी तक अगर आप संघर्ष कर रहे थे, स्ट्रगल कर रहे थे, भाग्य साथ नहीं दे रहा था, अब आपको भाग्य साथ देगा। तो इस वजह से भाग्य के साथ होने से भी आपको कन्या राशि वालों को फ़ायदा पहुँचने वाला है। और आ, मकर राशि वालों को भी भाग्य के स्वामी ही शुक्र बन रहे हैं। तो मकर राशि वालों के साथ भी भाग्य का मजबूती होने के कारण से भी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो मिला जुला के ये छह राशि ऐसे बन रही हैं जो ज़बरदस्त पैसा आपको देने वाला, पैसे से आपको नहलवाने वाला, ज़रूर खुशखबरी आपको मिलेगा। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत।